Hey guys, welcome to our YouTube channel sunshine softnet. और आज इस वीडियो में हम लोग जो है आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों का जिनका गलत आंगनबाड़ी सेलेक्ट हो गया है उनका सही आंगनबाड़ी में transfer कैसे किया जाता है वो जानेंगे। तो सबसे पहले आपको किसी भी आंगनबाड़ी को transfer करने के लिए आपको जाना होगा ICDS के वेबसाइट पे, ICDS online Bihar dot N I C dot in. ये वही वेबसाइट है जिसके द्वारा आप जो है DBT का फॉर्म जो है भरते हैं। तो सेम प्रोसेस के साथ जो है हम करेंगे। यहाँ पर फॉर्म भरने के लिए यहाँ क्लिक करें, इस पर क्लिक करना होगा। फिर जो प्रोसेस लोग आमतौर पे लोग करते हैं आंगनबाड़ी केंद्र transfer करने के लिए, जिन लोगों ने गलत आंगनबाड़ी सेलेक्ट कर लिया है तो वो क्या करते हैं, यहाँ पे लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के लिए यहाँ क्लिक कर, इस पर क्लिक करके और आधार नंबर, मोबाइल नंबर डाल के जो है जिस बेनिफिशियरी का उन्होंने गलत किया उसे लॉगिन करके वहाँ से आंगनबाड़ी सेलेक्ट करते हैं, चेंज करने की कोशिश करते हैं। वहाँ पे आपको डाटा सेव्ड सक्सेसफुली लिख देगा, लेकिन वहाँ से वो चेंज नहीं होता है। कोई भी करेक्शन करने के लिए फिर आपको डिपार्टमेंट लॉगिन करना होगा। डिपार्टमेंट लॉगिन करने के लिए यहाँ पे डिपार्टमेंट लॉगिन का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे ऑफिस लॉगिन का ऑप्शन है, जहाँ पे लॉगिन का प्रकार में से आपको सिलेक्ट करना होगा आंगनबाड़ी। फिर आपको अपना यूज़र आईडी डालना है, फिर आपको अपना ओटीपी यानी कि आपका पासवर्ड डालना है, फिर कैप्चा कोड कैपिटल में इंटर करके लॉगिन करें, इस पर क्लिक करना है। तो चलिए हम अपना यूज़र आईडी या पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेते हैं। तो यूज़र आईडी पासवर्ड डालने के बाद कैप्चा कोड हमने इंटर कर दिया है। अब हम क्लिक करेंगे लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद जो है हम लोग जो है अपने यूज़र आईडी में लॉगिन हो चुके हैं। अब हम क्लिक करेंगे एक्शन पे कुछ सेकंड के लिए, एक से दो सेकंड। फिर इस तरह से पॉपअप विंडो आएगा, तो इसको इससे बाहर निकलने के लिए हम कहीं पर भी बाहर पर क्लिक करेंगे। और यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन है। एक आर वन में है वेरीफाई बेनिफिशियरी, जहाँ से हम बेनिफिशियरी को वेरीफाई करते हैं कि ये हमारे आंगनबाड़ी से है या नहीं है। दूसरा है अपडेट आंगनबाड़ी, तो यहाँ पे हमको जो है अपडेट आंगनबाड़ी आर टू है, इस पर क्लिक करना होगा। इसके द्वारा जो है हम किसी भी बेनिफिशियरी के गलत आंगनबाड़ी चुने गए को उनके सही आंगनबाड़ी यानी कि उनके home center में transfer कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्लिक करना होगा अपडेट आंगनबाड़ी। अब एक बात ध्यान रखने वाली बात है कि जिन भी बेनिफिशियरी को आप अपडेट करना चाहते हैं, उनके home center में भेजना चाहते हैं, उन transfer करना चाहते हैं, तो उनका आधार नंबर आपको मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो जैसे कि हम यहाँ पे एग्जांपल के लिए एक आधार नंबर है, हम उसे टाइप करते हैं।
आधार नंबर उन बेनिफिशियरी का टाइप करने के बाद आपको गेट डिटेल पर क्लिक करना होगा। तो इन आधार नंबर से जिन बेनिफिशियरी ने अपना रजिस्टर करवाया है उनका यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन है, यहाँ पर है एक पंचायत और एक है आंगनबाड़ी। तो अगर आपका सेम पंचायत में गलत आंगनबाड़ी चेंज हुआ है तो आप यहाँ से सिर्फ आंगनबाड़ी, जो भी सही आंगनबाड़ी है आपको मालूम है, तो यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए और फिर जो है यहाँ पर विवरण सुनिश्चित करें। लेट सपोज कि आपका पंचायत भी गलत चेंज हो गया है, मतलब गलत यहाँ पर सिलेक्ट हो गया, तो आप यहाँ से अपना पंचायत भी अलग चूज कर सकते हैं, ठीक है। और जिस पंचायत में जो आंगनबाड़ी है यहाँ से उस आंगनबाड़ी को चूज करके विवरण सुनिश्चित करें, इस पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करने के बाद आपको डाटा सेव्ड सक्सेसफुली लिख देगा। यहाँ पे हम जो है डेस्कटॉप मोड में जाते हैं, डेस्कटॉप साइट कंटिन्यू। तो देखिए यहाँ पर जो है आपको विवरण सुनिश्चित करें, जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा इस रेड बटन पे, इस रेड बटन पे, तो यहाँ से ये डाटा सेव्ड हो जाएगा और यहाँ से ही जो है उनके जो होम सेंटर में है ये बेनिफिशरी ट्रांसफ़र हो जाएगी। मैं यहाँ पर इस पर क्लिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मुझे नहीं मालूम है कि इनका होम सेंटर क्या है, तो हम यहाँ पे क्लिक नहीं करेंगे। अगर आपको मालूम है कि आपके बेनिफिशरी का होम सेंटर कहाँ पे है तो आप इस पर क्लिक करके जो है सेव कर दीजिएगा, वो अपने होम सेंटर में ट्रांसफ़र हो जाएगी, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से जो है आप अपने बेनिफिशियरी का उनके होम सेंटर पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो। अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं एंड अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you for watching this video. Bye bye.